एक बड़ी खबर अपने दर्शकों को इस बीच बता दें जो इस वक्त की Breaking News सामने आ रही है। Chandigarh से बड़ी खबर है। दरअसल आज कांग्रेस विधायक दल की बैठक होनी है। Chandigarh से बड़ी खबर, भूपेंद्र सिंह हुड्डा इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। कई मायनों में यह बैठक बेहद अहम, क्योंकि इस बैठक में आगे की रणनीति विपक्ष तैयार करेगा, क्योंकि मानसून सेशन कल से, मानसून सेशन में लेकर किन किन मुद्दों पे कांग्रेस विपक्ष जो है वो सरकार को घेरेगा, इस पर रणनीति तैयार की जाएगी। तो बड़ी खबर इस बीच Chandigarh से आपको बता दें, शाम चार बजे का वो वक्त होगा जब कांग्रेस विधायक दल की यह बैठक होगी। हमारे सहयोगी पवन जुड़े हुए हैं लगातार तमाम जरूरी अपडेट्स के साथ। पवन, जिन मुद्दों का हम लगातार जिक्र कर रहे थे उन्हीं मुद्दों पर मंथन को लेकर चार बजे कांग्रेस विधायक दल की बैठक, अपडेट। हम्म
जी बिल्कुल, कांग्रेस की विधायक दल की बैठक होगी। तमाम जो मुद्दे हैं, चाहे पेपर लीक है, भ्रष्टाचार है, कानून व्यवस्था है, या फिर जो किसानों का आंदोलन है, इसके साथ ही बेरोजगारी है, महंगाई है, इन तमाम मुद्दों के ऊपर विपक्ष ने अपनी रणनीति अख्तियार की है और विपक्ष पहले ही अपनी स्थिति और अपना रुख स्पष्ट कर चुका है कि कई मुद्दे हैं जिन मुद्दों पर विपक्ष जो है वो सरकार को घेरेगा, यानी सरकार से जवाब मांगेगा। और इसी को लेकर आज कांग्रेस के विधायक दल की आप थोड़ी देर बाद यानी करीब सवा चार बजे तक जो है वो बैठक होगी और कांग्रेस के विधायक दल की बैठक जो है वो नेता विपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जो Chandigarh आवास है उस पर यह बैठक होगी। इस बैठक में जो कांग्रेस के विधायक दल के नेता पर के तौर पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो है वो तमाम विधायकों के साथ सलाह मशवरा करेंगे, किस किस विधायक को किस किस मुद्दे को उठाना है, किस विधायक के नाम से कॉलिंग अटेंशन लगाना है, किस विधायक के नाम से एडजस्टमेंट मोशन जो है वो मूव करना है, कौन विधायक जो है वो किस सवाल पर किस तरह से सरकार को घेरेगा। यानी एक रणनीति रहती है, वो रणनीति सत्ता पक्ष भी तैयार करता है, विपक्ष भी तैयार करता है।
बिल्कुल
विपक्ष अपनी रणनीति इस तरह से तैयार करता है कि कब किस मुद्दे पर कौन-कौन विधायक जो है वो एकजुट होकर आगे आएंगे, कौन-कौन जो है वो किस मुद्दे पर जो है वो उनको बैक सपोर्ट करेंगे।
जी।
तो ये पूरी रणनीति तैयार जो है वो आज कांग्रेस का विधायक दल करेगा।
हम्म हम्म
थोड़ी देर बाद ये बैठक जो है वो Chandigarh में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के आवास पर शुरू हो जाएगी, जिसमें विपक्ष जो है वो अपनी रणनीति तैयार करेगा।
यानी कि पवन, इस बैठक के जरिए जी जी हाँ, पूरा रोड मैप तैयार किया जाएगा कि सेशन के अंदर किस तरह से सरकार को किन मुद्दे पर कैसे घेरना है।
जी
इस बैठक को लेकर पवन आपसे मैं सवाल लूंगा, लेकिन एक सवाल मैं आपसे ये करना चाहूंगा, कुमारी सैलजा, उन्होंने क्या कुछ कहा कल के सेशन को लेकर? हम्म
आप बिल्कुल देखिए, हरियाणा कांग्रेस की अध्यक्ष हैं कुमारी सैलजा और जनता टीवी से खास बातचीत कुमारी सैलजा जब कर रही थी
हम्म जी जी पवन बात पूरी करेगा अपनी।
तो उनका यही कहना था कि तमाम मुद्दे हैं, चाहे भ्रष्टाचार है, चाहे पेपर लीक का मामला है, जी बिल्कुल, उनका यही कहना था कि चाहे पेपर लीक का मामला है, भ्रष्टाचार है, कानून व्यवस्था है, ये तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिन मुद्दों पर विपक्ष जो है वो सरकार से जवाब चाहता है। लेकिन शैलजा ने कहा कि खानापूर्ति सरकार करती है, महज कुछ समय का छोटी अवधि का सेशन बुलाती है, विपक्ष चर्चा ना कर पाए इसलिए सेशन की अवधि को छोटा रखा जाता है। इसलिए शैलजा ने कहा कि इस अवधि को बढ़ाया जाए, ये वो विपक्ष के नाते मांग करते हैं कि सेशन की अवधि को लंबा किया जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि आज जो पर्ची खर्ची की बात सरकार करती है कि बंद कर दी है, लेकिन प्रदेश में जब पेपर ही लीक हो जाएगा तो फिर पर्ची और खर्चे की बात कहां रह जाएगी। ऐसे में उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले की जांच आप हाईकोर्ट के सिटिंग जज से करवाई जाए, इसका ऐलान जो है वो विधानसभा के अंदर से सरकार करे। तो ये तमाम मुद्दे हैं जिनके ऊपर कांग्रेस ने रणनीति तैयार की है।
पवन, पर्ची और खर्ची का आपने जिक्र किया, क्योंकि साफ तौर पर सरकार की तरफ से भी कहा गया है कि पेपर लीक मामले में वो अध्यादेश लेकर आएगी और सख्त कानून का रुख अख्तियार करेगा यह अध्यादेश, ताकि पेपर लीक से जुड़े जितने भी लोग हैं पूरी वो चैन उसको सजा दी जाएगी सख्त, ताकि पेपर लीक आगे चलकर ना हो। पेपर लीक को लेकर विपक्ष का स्टैंड क्या कुछ है? हम्म।
देखिए, पेपर लीक का जो मामला है, इस मामले में विपक्ष जो है वो काफी तलखी के साथ जो है वो सरकार को घेर रहा है। सदन के बाहर यानी मानसून सत्र शुरू होने से पहले अब तक का जो विपक्ष का इस मामले में जो स्टैंड है वो साफ है कि सरकार को ये इस मुद्दे पर विपक्ष ने आड़े हाथ लिया है और सदन में भी इस मुद्दे पर विपक्ष जो है वो तीखी तलखी के साथ सरकार के सामने खड़ा नजर आएगा। ऐसे में विपक्ष की ये मांग है कि इस मामले की जांच उच्च स्तरीय हो, जांच हो, चाहे वो कोर्ट के सिटिंग जज से जांच करवाई जाए या फिर सरकार सीबीआई स्तर की बड़ी एजेंसी से जांच करवाए, यानी इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच की मांग विपक्ष कर रहा है।
जी।
लेकिन सरकार जो है वो सदन में इस मामले में जांच की जब मांग उठती है तो उस पर क्या जवाब देती है ये देखना होगा। लेकिन इसके अलावा एक और बड़ी जानकारी है, सरकार ने भी पेपर लीक जैसे मामलों से निपटने के लिए एक नया कानून बनाने की तैयारी कर ली है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी बोल।
कानून को ड्राफ्ट जो है वो किया जा चुका है। इसी मानसून सत्र में हरियाणा विधानसभा के पटल पर इस कानून के प्रारूप को रखा जा सकता है और सूत्रों के माने तो इस विधानसभा के मानसून सत्र में ही पेपर लीक से जुड़ा जो कानून है वो सरकार कानून विधानसभा में पेश करेगी और उस कानून के बनने के बाद हरियाणा में पेपर लीक गिरोह के ऊपर नकेल लगेगी, ऐसा सरकार का दावा है।
जी।
सरकार के मुताबिक जो पेपर लीक से जुड़े लोग होंगे उनको सात साल से लेकर दस साल तक की सजा नॉन अवेलेबल।
पवन वाकई
जी।
जी जी पवन, वाकई कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है पेपर लीक के प्रकरण पर सरकार का यह मास्टर स्ट्रोक होगा कि वो कानून लेकर आ रही है सख्त इस पूरे प्रकरण पर। पवन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जरूरी अपडेट्स के लिए। चलिए।